ओम नमेशिवाए, ओम नमेशिवाई दोस्तो अब सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है आप जो प्यार और सपोर्ट आपके अपने चैनल को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको इन तीन रंगों के कपड़ों को भूल कर भी नहीं पहना चाहिए क्योंकि रंगों का हमारे जी चीजों को आप दर किनार नहीं कर सकती इन चीजों को आप फोलो करेंगे तो आपको फाइदा ही मिलेगा न कि कोई नुकसान होगा दरसल बात इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि कहीं बार हम कहीं सारे उपाय जतन करने के बाद भी चीज़ें सहीं नहीं हो पाती है तो एक छो आप वाटसप पर अपोइन्मेंट लेकर मुझे से बात कर सकते हैं, उसका फीश लाग हो है दोस्तो, आपको कौन सा कलर पसंद है यह ज़रूर मुझे कमेंट्स बता है कि आपका सबसे फैवरेट कलर कौन सा है दोस्तो, उससे यह चीज यह पता लगेगी कि जादा तर लोगो को कौन सा कलर पसंद है, अब आते मुद्दे के उपर, सबसे पहली बात है कि इस यूग में राहू जो है और शनी यह दो ऐसे ग्रह है जो सबसे ज़्यादा लोगों को कल यूग में परिशानी करेट करते हैं, अगर शनी की साड़े साती चल रही है, धहिया चल रही तो लो इसलिए अगर किसी जातक को शनी की महादशा या अंतरदशा चल रही है, शनी की साड़े साती चल रही है, तो काले रंग के कपड़ों को जितना हो सकते वो अवाइट करें, बैशक आपका काला रंग फेवरेट हो सकता है, बाकी इस दर्मियान आपको उसे अवाइट करना चाहिए, अगर आप उसे पहनते हैं, तो उससे आपके पक्ष में बहुत से चाहिए नेगेटिव हो सकती है, अब आपके उपर आप माने या न माने, लेकिन मैं आपको ये सजेशन सहीं दे सकता हूँ, दूसरा है राहू, अगर राहू की मादशा चल रही है, तो राहू को बढ़कीले कपड़े पहनने से वो बहुत जादा एक्टी होता है, तो कोई भी कलर, लाल, हरा, नीला, पीला, बढ़कीला कलर हो, जो एक दम लाल, चटक कलर हो, ऐसे कलरों को जितना उसे के उतना ओवर्ट करें, अगर ऐसे कलर आप पहनते हैं, तो उससे आपको राहू कही इमोशन को दरसाते हैं, इसलिए और राहू इमोशन पर बहुत हद तक उसका प्रभाव हमारे होता है, तो ये बात हमेशा अपने जीवन का हिस्सा बना है, तीसरा होता है कि अगर मंगल की मादर्शा चल दी तो लाल कपड़ों से बचें, तो आप बच सकते हैं, और